नमस्कार। आइए सुनते हैं Pravrajika Mokshaprana Mataji का एक प्रेरणादायी पत्र। यह पत्र arunachal pradesh के khonsa से लिखा गया है। माता जी लिख रही हैं, श्री श्री रामकृष्ण शरणम। स्नेही, सारा दिन सब लोगों के साथ बात करते करते समय चला जाता है और समय मिलेगा कि नहीं नहीं जानती, इसलिए सुबह ही लिख रही हूँ। जिस घर में सोती हूँ उसकी पूर्व दिशा के बरामदे में बैठकर लिख रही हूँ। इसके पीछे ही इस घर का ही एक छोटा सा पूजा का कमरा है। आज आकाश में बादल छाए हैं। बरामदे के नीचे ही पहाड़ शुरू होते हैं। उस पहाड़ के बाद गिरी खाद, उसके बाद फिर पहाड़ों की श्रृंखला। विगत कल हॉस्टल की छोटी छोटी लड़कियों ने राधा कृष्ण बनकर कितना सुंदर नृत्य दिखाया, क्या कहूँ। बड़ों ने बांस के ऊपर नागा नृत्य दिखाया और शिवाजी नाटक का कुछ अंश करके दिखाया। Hindi, अंग्रेजी, Bangla सब भाषा ही लड़कियां समझती हैं, पर दिल्ली बोर्ड के अधीन हैं तो इसलिए Hindi और अंग्रेजी अधिक प्रचलित है। उनकी गर्मियों की छुट्टियां शुरू हो गई हैं। आज सुबह के समय दो बस जो दूर की लड़कियां हैं उन्हें लेकर चली गईं। आसपास की लड़कियों ने अभी-अभी जाना शुरू किया है। दो तेरह चौदह साल की उम्र की लड़कियां प्रणाम करके गईं, बोली हम जा रही हैं। पूछा कितनी दूर रहती हो, तो बोली अधिक दूर नहीं, पास में, यहीं चार किलोमीटर रास्ता, पैदल ही चले जाएंगे। इसीलिए ये लोग इतने मजबूत हैं। इन्हें देखकर लग रहा है सच में कुछ काम हो रहा है। बहुत आनंद एवं उत्सुकता के साथ सब सीख रहे हैं। सीखने की प्रबल इच्छा एवं प्रयत्न है। यह देखकर बहुत अच्छा लगा। इन्हें तो इतने दिनों तक वंचित करके ही रखा गया था। उस महाभारत के युग में भी मणिपुर, आसाम, अरुणाचल आदि का नाम मिलता है। कुछ कुछ नाम अदल बदल हुए हैं यहीं तक। नहीं तो उधर द्वारका से इधर ब्रह्मदेश, इंडोनेशिया आदि तक भारतवर्ष व्याप्त था। हमेशा से ही शासक और शासित के बीच दूरी थी एवं है। भारतवर्ष की एक सुविधा है, उस दूरी और आपस के फर्क को दूर करने के लिए हर युग में अवतार पुरुष का आगमन होता है।
भगवान मनुष्यत्व की अवमानना सहन नहीं कर सकते। मनुष्य को भगवत चेतना देकर ही उन्होंने सृष्टि की है। वही मनुष्य हीन स्वार्थ के मोह में अपने आप को भूलकर निम्न स्तर में उतरते उतरते अपनी स्वयं की सत्ता को खो देता है। उसे उस भगवत चैतन्य में पुनः प्रतिष्ठित करने हेतु ही वे स्थूल देह के सभी प्रकार के कष्टों को स्वीकार कर मनुष्य के प्रेम में विभोर होकर मनुष्यत्वहीन मानव जाति के बीच में उतर आते हैं। इतना प्रेम क्या मनुष्य दे सकता है? फिर किस आलोक के प्राण के दीपक जलाकर तुम इस धरा पर आते हो? किस प्रेम का प्रकाश उन्हें धरती पर उतार लाता है? सोचो तो। हीन स्वार्थी मनुष्य को वे ही प्रेम कर सकते हैं, मनुष्य नहीं कर सकता। दोपहर के बारह बजे हैं, खाने की घंटी बज रही है, सुन रही हूँ। अब समाप्त करती हूँ। छः तारीख को सुबह सात बजकर चालीस मिनट पर हवाई जहाज से रवाना होंगी। इति शुभानुध्यायिनी मोक्षप्राणा। आशा है आज का यह पत्र भी आपको अच्छा लगा होगा और आप इससे कुछ ना कुछ प्रेरणा अवश्य पाएंगे। मिलते हैं फिर, तब तक देखते रहिए devakshar. आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।